नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Arpana सिंह है। मैं आप लोगों का स्वागत करती हूँ अपने YouTube channel study with teacher technology में। ये वीडियो यूपी TGT biology और एलटी biology के सिलेबस ओरिएंटेड बनाया गया है। यदि आपके एग्ज़ाम में इस चैप्टर से क्वेश्चन आए तो मिस ना हो। आइए शुरू करते हैं। taxonomy क्लास की वीडियो का ये पार्ट टू है। इस वीडियो में हम वर्गीकरण के प्रकार और टाइप्स ऑफ taxonomy के बारे में बात करेंगे। Please like, comment and share and subscribe. वर आज तक वर्गीकरण अनेक पद्धतियाँ प्रस्तुत की जा चुकी हैं। विभिन्न वैज्ञानिकों द्वारा किए गए वर्गीकरण को हम निम्न तीन श्रेणियों में विभाजित किया जा सकता है। पहला कृत्रिम पद्धति, दूसरा प्राकृतिक पद्धति, तीसरा जातीय वृत्ति पद्धति। पहला कृत्रिम पद्धति या आर्टिफिशियल सिस्टम। इस पद्धति में पौधों को एक या अधिक लक्षणों के आधार पर समूह तथा उपसमूह बनाए जाते हैं। इस पद्धति के अंतर्गत थियोफ्रेस्टस, ब्रोनफेल्स तथा कैरोलस लीनियस के वर्गीकरण रखे गए हैं। थियोफ्रेस्टस ने पौधों के स्वभाव व आकारिकी के आधार पर शाक, झाड़ियाँ तथा वृक्षों में विभाजित किया। इन्होंने अपनी पुस्तक हिस्टोरिया प्लांटेरम में 480 पौधों का वर्णन किया है। थियोफ्रेस्टस को वनस्पति विज्ञान का जनक माना जाता है। कैरोलस लीनियस ने पुष्पों के पुंकेसरों की संख्या के आधार पर आवृतबीजी पौधों को 24 वर्गों में विभाजित किया। 23 वर्ग जो हैं वो बिना बीज वाले पौधे हैं। चौबीसवें वर्ग को उन्होंने फेनेरोगेमिया नाम दिया, जिसमें बीज पाए जाते हैं। कैरोलस लीनियस की प्रसिद्ध पुस्तक स्पीसीज प्लांटेरम, जेनेरा प्लांटेरम एवं सिस्टेमा नेचुरे है। दूसरा प्राकृतिक पद्धति या नेचुरल सिस्टम। इसमें पौधों के वर्गीकरण के लिए पौधों के सभी महत्वपूर्ण लक्षणों को आधार बनाया जाता है। पौधों की कायिकीय संरचना तथा जनन क्रिया में समानता के आधार पर समूह व उपसमूह बनाए जाते हैं। इस वर्गीकरण में पादप जगत का सर्वप्रथम विस्तृत वर्गीकरण ए डब्ल्यू आइकलर ने अठारह सौ बयासी में दिया।
जो निम्न प्रकार है। इसको बेंथम हुकर ने भी इस पद्धति को अपनाया। आइकलर के अनुसार पादप जगत को दो उपजगत में बांटा गया, पहला क्रिप्टोगेमिया, दूसरा फेनेरोगेमिया। क्रिप्टोगेमिया ऐसे पौधे आते हैं जिनमें बीज नहीं पाए जाते। फेनेरोगेमिया में ऐसे पौधे आते हैं जिसमें पुष्प और बीज पाए जाते हैं। थैलोफाइटा, इन्होंने क्रिप्टोगेमिया को तीन भागों में बांटा, एक थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा। थैलोफाइटा को शैवाल, कवक, जीवाणु और लाइकेन। ब्रायोफाइटा में लीवर्स और मासेस को रखा। टेरिडोफाइटा में साइक्लोप्सीडा, माइकोप्सीडा, स्फिनोप्सीडा, टेरिटोस्पीडा को रखा गया। फेनेरोगेमिया को इन्होंने दो भागों में विभाजित किया, पहला जिम्नोस्पर्म, दूसरा एंजियोस्पर्म। एंजियोस्पर्म में एक बीजपत्री और द्विबीजपत्री पौधे पाए जाते हैं। जिम्नोस्पर्म में साइकेड्स, कोनिफर, निटिल्स पाए जाते हैं। एड एडलीचर ने सर्वप्रथम उन सभी पौधों के लिए थैलोफाइटा शब्द का प्रयोग किया जिनका पादप शरीर एक सुकाय थैलस होता है, अर्थात वह जड़, तना तथा पत्ती में विभाजित नहीं होता। प्राकृतिक पद्धति के दूसरे प्रसिद्ध वैज्ञानिक बेंथम और हुकर द्वारा प्रस्तावित वर्गीकरण प्राकृतिक है। इस पद्धति का आज भी प्रयोग किया जाता है। बेंथम और हुकर ने अपनी पुस्तक जेनेरा प्लांटेरम सन अठारह में वर्गीकरण की प्राकृतिक पद्धति प्रस्तुत की। आवृतबीजी पौधों को 202 कुलों में वर्गीकृत किया। सुविधाजनक होने के कारण इसकी प्रायोगिक उपयोगिता किसी भी पद्धति से कहीं अधिक है। यह वर्गीकरण प्रयोगात्मक रूप में बहुत उपयोगी है तथा इन्होंने ब्रिटेन के रॉयल बॉटनिकल गार्डन में कार्य किया। भारतीय राष्ट्रीय हार्बेरियम हावड़ा, पश्चिम बंगाल में सुरक्षित हार्बेरियम के नमूने जो बेंथम हुकर के अनुसार वर्गीकरण किए गए हैं। बेंथम बेंथम एवं हुकर द्वारा पादप वर्गीकरण की विभिन्न श्रेणियों को गणों तथा कुलों में विभक्त किया। बेंथम एवं हुकर के वर्गीकरण की रूपरेखा, इन्होंने बीजीय पौधे या फेनेरोगैमस का वर्गीकरण किया। इन्होंने फेरोनोगेमस को तीन भागों में बांटा, एक डाइकोलिडीन, जिम्नोस्पर्म, मोनोकोटिलिडीन। जिम्नोस्पर्म को इन्होंने डाइकोलिडीन और मोनो मोनोकोटिलिडीन के बीच में रखा। तीसरा, जातीय वृत्ति पद्धतियाँ या फाइलोजेनेटिक सिस्टम। इस पद्धति में पौधे के विकास, उद्भव, इवैल्यूएशन, आनुवंशिक लक्षणों के संबंध तथा जनन गुणों के आधार पर समूह या उपसमूह बनाए जाते हैं, जो कि पादप जातिवृत्ति की सभी शाखाओं में हुई नवीनतम शोध पर आधारित होते हैं। इस पद्धति के अंतर्गत ओसवाल्ड टिप्पो, एंगलर, प्रेस्टल और हचिनसन ने इस पद्धति के अंतर्गत वर्गीकरण किया। इसे आधुनिक वर्गीकरण की रूपरेखा भी कहते हैं। पादप जगत का ओस्टवाल्ड टिप्पो द्वारा प्रस्तावित वर्गीकरण। पादप जगत को ओस्टवाल्ड टिप्पो ने दो उपजगत में बांटा, एक थैलोफाइटा, दूसरा एम्ब्रियोफाइटा। इन्होंने थैलोफाइटा को फाइलम दस फाइलमों में बांटा, जिसमें और एम्ब्रियोफाइटा को दो फाइलम ब्रायोफाइटा और ट्रेकियोफाइटा में बांटा था। Some most important point. Taxonomy का word French botanist A P de Candolle ने 1813 ईस्वी में दिया। Carolus Linnaeus Swedish Swedish botanist थे। इन्होंने इन्हें फादर ऑफ taxonomy या फादर ऑफ सिस्टमैटिक बॉटनी के नाम से जाना जाता है। Father of Indian taxonomy H Santapau को कहा जाता है। सिस्टमैटिक टर्म को कैरोलस लीनियस ने दिया। taxonomy को हम सिस्टमैटिक बॉटनी भी कहते हैं। New systematic term Julian Huxley ने 1940 में दिया। taxonomy को तीन भाग में विभाजित करते हैं। पहला अल्फा taxonomy, दूसरा बीटा taxonomy, तीसरा मेगा ओमेगा taxonomy.
अल्फा taxonomy टर्म टूरिल ने 1938 में दिया। इसकी पहचान और वर्गीकरण पादप के मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर या बाह्य संरचना के आधार पर दिया जाता है। बीटा taxonomy को हम मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स के अनुसार नहीं लेते। इसमें genetical, anatomical, cytological, pollen and spores study के या अदर्स कैरेक्टर का अध्ययन करते हैं। इसे बायोसिस्टमेटिक भी कहते हैं। कीमेटो taxonomy, इसमें केमिकल कंपोनेंट के संबंध में हम अध्ययन करते हैं तो कीमेटो taxonomy कहा जाता है। ओमेगा taxonomy में जितनी भी सूचनाएँ जो पहले पादप के बारे में ज्ञात हो उसे ओमेगा taxonomy कहते हैं। वंश का नाम हमेशा नाउन होता है और वंश का नाम कैपिटल लेटर में लिखते हैं। जाति हमेशा स्मॉल लेटर में लिखते हैं। आईसीबीएन का full form international code of botanical nomenclature है। इस कोड को फिलॉसफी बॉटनिका नामक पुस्तक कैरोलस लीनियस ने जो लिखा था उसमें दिया गया था। किसी भी डिवीज़न, ऑर्डर, क्लास, फैमिली के नामकरण कैसे करते हैं, उसके एंड ना उसके नाम के एंड में क्या लगाना चाहिए, इसकी रैंकिंग की गई है। जैसे डिवीज़न में फाइटा, ऑर्डर में एल्स, क्लास में एसी, फैमिली में एई, सॉरी क्लास में एई, फैमिली में एसी, सब फैमिली में ओडीएसी। पहले कुछ फैमिली के नाम जो अब बदल कर न्यू फैमिली के नाम में बदला गया है। एक पहला ग्रैमिनी, जिसको अब न्यू नेम है पोएसी, पोमेसी को एरिकेसी, क्रूसीफेरी को ब्रैसिकेसी, गुटीफेरा को कोलकैसिया, लेगुमिनेसी को फेबिएसी, लेबिएट को लेमिएसी, कंपोजिटी को एस्टेरेसी, अम्बेलिफेरी को एपीएसी। अब हम सब इम्पोर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चन देखेंगे। पौधों का कृत्रिम वर्गीकरण प्रस्तुत किया लीनियस ने। निम्न में से कौन सा पौधों का कृत्रिम वर्गीकरण प्रस्तुत किया लीनियस ने। निम्न में से कौन सी वर्गीकी में एक टेक्सॉन के हजारों लक्षणों का अध्ययन सम्मिलित है? न्यूमेरिकल taxonomy. विकासशील वर्गीकरण पद्धति को क्या कहते हैं? फाइलोजेनेटिक पद्धति।
कौन सी ऐसी शाखा है जिसमें पौधे और जंतु का अध्ययन एक साथ करते हैं, उसको taxonomy कहते हैं। Thank for watching, like, share and comment. Thank you.